हेलो फ्रेंड, विलकम बैक कल मेरे घर में एक छोटी से बड़े पार्टी है और मैं उसी की तैयारी कर रहे हूँ आज मैं गुलाब जामून और केक वाना के रखने वाली हूँ घर में कुछ ऐसे सेलेब्रेशन होता है तो हमें समझ नहीं आता की इंग्रेडियन्स कीतने लेने चाहिए तो आज मैं वही आपको बताना चाहती हूँ की छोटी से पार्टी के लिए आपको कितने इंग्रेडियन्स की ज़रूत होगी तो कल के पार्टी के लिए हम 10 बड़े लोग है और छोटे बच्चे 8 है तो सबसे पहले मैं केक बना रही हूँ मेरे पास मुझे एक बड़ा केक बनाना है और इतना बड़ा केक पैन मेरे पास नहीं है इसलिए मैंने अलुमिनिम फॉयल से ये केक पैन बनाया है दो एलुमिनियम फॉल एक करके उसका एक केक बन गया अब मैं बना रही हूँ एकलेस केक बनाने के लिए मैंने यहां पर दही लिया है 400 ग्राम दही है और उसमें 500 ग्राम चीनी डाली है यहां पर चीनी मैंने पीस कर ली है जिससे चीनी दही में एकदम जल्दी से मिक्स हो जाती है अब यहां पर मैं डाल रही हूँ तेल 300 ग्राम तेल लिया है यहां पर मैंने यह संप्लॉर ओइल है और थोड़ा सा वैनिला एसेंस में डाला है यहां पर एकलेस केक में मैं पटर नहीं डालती तेल ही डालती हूँ अब यह अच्छे से मिक्स हो गया अब इसमें मैं यह मैदा डाल रही हूँ मैदा मैंने 600 ग्राम लिया है और मैदे में ही मैंने एक टेबल स्पून बेकिंग पाउडर डाली है और आदा टेबल स्पून बेकिंग सोडा डाला है अब इन सबकों मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, इसलिए 30 तो 40 सेंड के लिए हैंड मिक्सर से मिक्स कर लेती हुआ, इससे जाला नहीं मिक्स करना, यह बैठर तयार हो गया है अब मैं जो केक पैन बनाया है उसे अच्छे से क्रीज करके उसमें ड्राय मेंदा डाल लूँगी इस ड्राय मेंदा निकाल देना है और इसमें यह केक बैठर डाल की इसे ओवन में बेक करने के लिए रदोंगी यह केक बेक होने में 35 मिनिट्स लगे थे 35 मिनिट में यह केक बेक हो गया था केक अच्छे से बेक हो गया है लेकिन एक दम राउंड शेप नहीं आया है ठीक है क्रीम लगा थे समय उसे राउंड कर देंगे अब मैं केक के लिए क्रीम बना रही हूँ यहाँ पर मैंने विपिंग क्रीम लिए है आजा लीटर विपिंग क्रीम है और जिस पतले मैं क्रीम बना रही हूँ उसे और हैंड मिक्सर के प्लेट को मैंने आदे गंटे के लिए फ्रीजर में रखाता जिससे क्रीम एकदम जलती और एकदम अच्छी से बन जाती है अब इस क्रीम में मैंने वैनीला इसे डाला है थोड़ा और ये क्रीम ज़्यादा स्वेट नहीं होती इसलिए तोड़ी से ही शुगर पाउडर डाली है अब हैंड मिक्सर को एकदम हाइप स्पीट पर रखूँगी जिससे क्रीम अच्छे से बीट हो जाती है क्रीम को जादा और बीट भी नहीं करना है क्रीम हाइप स्पीड पे पांस से चे मिनिट में हो जाती है केक को मैंने 3 लेयर में कट किया है इस सबसे पहले लेयर पर शुगर सीड़ लगा रही हूँ जिससे केक एकड़म सॉफ होता है और इस पे अभी मैं ये क्रीम लगा रही हूं मेरे पास क्रीम लगाने के लिए स्पैटुलर नहीं है इसलिए में नाइफ यूज कर रही हूं यहां पे मैंने केक बनाना ऐसे ही वीडियो देख देख के सीखा है मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूं केक में कई बार केक बना के देखने के पाद अब मैं थोड़ा बहुत तो अच्छे से केक बना लेती हूं घर पे अब कोई भी सेलिब्रेशन होता है तो घर पे केक बन जाता है ये हो गए दो लेयर क्रीम लगा के अब ये लास्ट वाला लेयर लगा के लिती हूँ आज मैं बना रही हूँ यूनिकॉन के मेरी बेटी की फरमाशे उसे यूनिकॉन केक चाहिए देखते हूँ मैं ट्राय करती हूँ अगर बनता है यूनिकॉर्ण केक तो ठीक है नहीं तो ऐसे ही ब्लेंड रख दूँगी ये हो गया एक लेयर अब मैं इसे फ्रीज में सेट होने के लिए रखती हूँ और दो हुंदे बाद उस पे दूसरा लेयर लगा के लेती हूँ जब तक केक फ्रीज में सेट हो रहा है तब तक मैं यूनिकॉर्ण के लिए फांडन बना लती हूँ यहाँ पर मैंने 100 ग्राम मार्शमेलो से ये फांडन बना लिया है तीन घंटे फ्रीज में सेट होने के लिए रखता ता ये अच्छे से सेट हो गया है आज पहली बार फांडन बनाया है कि मार्शमेलों उसे फांडन चलती बन जाता है यह लेकिन बहुत मैं सता है उससे अभ मैं इस फांडन से उनिकॉण आपन ऑर यह बना के लेती हूं तीन बार हॉन बना के तोड़ चुकी हूँ अब ये चोथी बार अच्छे से बना है ठीक ठाक शेप आ गया है अभी तो अब इसे में फ्रिज में रख देते हूँ तूसरे दिन तक फाउंडर अच्छे से सेट हो गया है अब मैं इसे गोल्ड कलर से कला कर देंगी ये एडिवल गोल्ड कलर है इससे अब मैं कलर कर देती हूँ इसे ये हो गए तयार अब केक डेकोरेट करने लेती हूँ यहाँ पर मैंने क्रीम में पिंक और परपल कलर एक साथ मिक्स किये है और उसे से ये फ्लावर बना रही हूँ और यहाँ पर मेरे बेटे मुझे बता रही है कि यहाँ पर ऐसा फ्लावर चाहिए वैसा फ्लावर बनो यहाँ से डिजाइन आनी चाहिए बहुत एक्साइटेड है वो उसी ने जित की थी यूनिकॉन केक चाहिए इसलिए यह मैंने बना के देखा लेकिन अच्छे से बन गया बच्चों के लिए हम ममी लोग क्या नहीं करते लेकिन इससे बहुत कुछ सीखनों को भी मिलता है यह बन गया यूनिकॉन केक तयार इस इसे फ्रीच में से रख दिया हाड होने के लिए कि ließके बाद से कर लगा संगा अब मैने गुसरों जा नाने के लिए ही उसके लियôm यह चाश्नी मना रही हूँ चाश्नी बननाने के लिए मैंने 8 से मैल पानी लिया है और उसमें five hundred squat में की डाली है िचाश्नी में थोरी ज् दी बन जाते हैं 200 ग्राम का एक पाकेट लिया है इससे 40 गुलाब जमुन बने थे अब इस आठे को अच्छे से बूत लेना है और आठा एकदम सॉफ्ट भी नहीं करना नहीं तो गुलाब जमुन अच्छे से नहीं बने जाए गुलाब जमुन छोटे-चोटे भी बनाना है कि यह वह फ्राइ करने के पाथ और चाशनी में डालने के पाथ और बड़े हो जाते हैं और इस पे एक भी ग्रैक नहीं होना चाहिए तब ही यह अच्छा गुलाब जमुन बनेगा अब मैंने गुलाब जामन फ्राइ करने के लिए है फ्राइ करने के लिए है फ्राइ करने के लिए आप गी यूज कर सकते है या तेल भी यूज कर सकते है अगर आप गी यूज कर रहे है तो गुलाब जामन एकदम ध्यान से फ्राइ करना और ग्यास की फ्लेम भी एकदम कम होन यहाँ पर मैं एकदम दीमियाज पर ही गुलाब जावन फ्राइ कर रही हूँ उसे अच्छे तरश से फ्राइ करना है नहीं तो वो अंदर से कच्चा ही रह जाता है इसे अच्छा ब्राउन कलर कर देती हूँ अभी यह डार्क ब्राउन दिख रहा है लेकिन चाशनी में डालने के बाद यह कलर बहुत अच्छा देखेगा चाशनी तयार हो गई है अब मैं इसमें थोड़ा सा हिलाची पाउडर और केसर डाल रही हूँ और ग्यास बंद कर दिया और ग्यास बंद करने के बाद थोड़ी दर चाशनी थोड़ी से धंडी होनी दी है पूरी धंडी नहीं करनी लेकिन थोड़ी से धंडा करना है उसके बाद में उसमें गुलाब जामून डालना है अगर चाशनी बॉल होते वक उसमें गुलाब जामून डाल देंगे तो वो पुरे कल जाएंगे इसलिए ग्यास बंद करके उसमें गुलाब जामून डालना है अब ये कल तक अच्छे से तैयार हो जाएंगे दूसरे दिन तक गुलाब जामॉन सारी चासनी सोक लेते है और साइस में और बड़े हो जाते है यहाँ पर मैंने थोड़े से बदाम डाले हैं इसमें तो अब ये वीडियो यही खतम होता है मिलते हैं हमारे कल की वीडियो में जिसमें हम देखते हैं डिनर की तरह यारी कैसी करने है तब तक की लिए बाबाई एंड टेक केर